सेकंड गरो पहले सेकंड चरपर्व की सुर्वाद महाभाद काल के दोरान हुआ था ग्रामीर छेत्रों में इसकी सुर्वाद कैसे होती है सूर देव की उपासना की जाती है प्रिथुवी पर जीवन और प्राद का संचार होता है यह देखिए बारिका को वा राज घाट पु जाकि ठेट सारी सुबकावना है भाई मेरे आज तैयारी कर रहे हैं लगभग आज यूं कहलीजिए लगभग 11-12 साल से हमारे भाई इस जगह में छट पुजा के विसेश तैयारी में लगे हुए हैं लगे रहते हैं और अभी मैं नहाद होकर के तैयार हो गया हूं चलता पहले वहाँ पर जहां पर छट पुजा किया तैयारिया हो रहे हैं बहुत सारी चीजें वहाँ पर हो रहे हैं हमारे यह बढ़ाल तो यह छट पुजा नहीं मनाया जाता है क्योंकि मेरी मम्मीन कभी तखी नहीं अभी जल्दी से शुरुगात हुए पता चला है तो वहाँ कि यह आज जूदी जा रही देखने क्षण करने क्या हुआ है यहां पर हो सुबह सुबह आई पहले पहले चलो आज हमको यह ले आई है और वहां पर दो तिन देशी वाले कुत्ते हैं यह लोग को देखते ही सब भग गए अब काटना शुरू कर रही है अब देखिए धीर ध बेदियां बन गई है अब बेदी एक दो तीन चार पांच छे साथ आश नो दस ग्यारे बारत तेरे चुदे पंदे शोले सतरह ठारों नैस बीस कीश बारिस तेईश चोईश पचीस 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 बेदियां बनें एक कुछ कुछ बेदियों में नाम भी लिखा हुए ना नाम तो परेंचला क्या लिखा हुआ है यहां आरके यसके साब नाम लिखा हुआ है और आज थोड़ा थोड़ा वो भी है जिसको कह सकते हैं धुदला धुदला नहीं कुमरा भी है शुरू हो गया वाई सही दिन जिस तरह से दिन होना चाहिए आई सही सुद्भगान के इं जल रही जूली चलो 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 रहल चलो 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 यह लोग को देखते ही सब भग गय अभीया काटना सुरू कर लज़े अब देखिए धीर-धीर धीर यह पर बेदियाँ बन गई है अभी तो दिपावली आएगी दो तीन दिन बाद अब बेदी एक दो तीन चार पांच छे साथ आश नो दस ग्यारे बारे तेरे चुदे पंदे सोले बन गई है अगा नाम तो प्रण चला क्या लिखा हुआ है यहां आरके यसके साब नाम लिखा हुआ है और आज थोड़ा थोड़ा वह भी है जिसको कह सकते हैं धुदला धुदला नहीं कुमरा भी है शुरू हो गया वैसे दिन जिस तरह से दिन होना चाहिए अई से इस सुधोगान के इंते जार में जूली क्या करें चलो ओ तर दुदलो चलो उधियो चलो एक चलो ओ तर के चलो कि चलो ऑगा अरे नहीं कि अब बात है इधर भी बना गुआ है इधर भी ब्रेदियां बनी और मैं नों के पास जाओंगा ते सब भाग जाएंगे इसलिए मैं जाओंगा नहीं उनके पास भागे ना बस और यहाँ पर वेदियां एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस दस बेदियां इधर अधर एक लाश्ट में वहाँ पर वहाँ पर एक बेदि बनी हुई है अब यह दोनों चार चार बत्तक हैं चार इधर हैं चार इनलों के एक खासियत है कि जब भी रहते हैं तो चार एक गोल में आख सब मिला करके आज मुझे जो है जूली सुवे सुवे उठा हूँ नहाया धुला पूजा पाड किया करने के बाद जूली घर से बाहर निकल गई निकलते निकलते मैंने कहां जा रही हो वह भागते भागते यहां आई अभी जो है वहाँ बैटी है हाई बोल दो एक बार इससे हाई बोल चुली संद्रों श्रीकड़ों…ॉयए संद्रीट जेता प्रयाव ले निकलते है क sail हें दोल गईंन्य सब्सक्रूरों…ॉश्यारू…ॉश्यारू साउ तंडुन साउरा वहारव हरें…ॉश्यारू। आण दोनों से किया वार जूली बहुत पाघी डिन से स्वागी क्या हुआ हो गई है तैयारी है अभी देखो क्या हो रहा यहँ पर आदंगे लगए और अब जो है पूरी तरह से यह ख्लीन हो चुका है निआ जब कल जब यहां पर आउड़तें माताय बहने सभी आएंगी तो सारा ये पुरा ये प्रांगन पुरा भरा हुआ मिलेगा हमारे चरपुजा की तयारिया आप भी बताईए आप क्या चरपुजा की तयारिया क्या क्या हो राच्छपुजा में क्या क्या चीजे वो जरूरी होती है जो एक माता को एक बहन को चरपुजा की तयारी के लिए होती है बिसेश कर ओ नए नए जो हमारे बहने हैं जिनकी नए नए अभी साधिया होई है वो सब लोग चरपुजा में जाते हैं चरपुजा में क्या क्या तयारिया होती है वो सारी चीजे वीडियो में वो साही जानकारे मि आज को देंगी गुल सेव है देखिएज कि ये प्रणवख करें है, अगर आप ना करेएक कहां नहीं हैं तो फिर क्या है यह उनके पापा जी है, अब दुकानदार उभाग गए, उभाग गए वहाँ पर, आप लोगों ने देखा, कौन कौन सा फल मिल रहा था, दुकानदार के जो मालिक है, उनके नाना जी, वो कुछ नहीं बोल रहा थे, लेकिन जो उनका नातिन था, तो क्या क्या कर रहा था, दोस्तों आए चलिए कुछ, इसके तैयारी में लगे हुए लोगों के बारे में, और छटी मया सूर देव की उपासना का यह महापर्व, खास महत होता है, आम जीमें पर भी इसका गहरा असर पड़ता है, सूर की उपासना से हर मौनकामना पुड़ होती है, लोग खोया हु में है, इसके सुर्वात को लेकर कई कहानिया प्रदीत है, जो इसके महत्व को दरसाता है, आए बात कर लेते हैं, इसके बारे में कुछ, आज हमारे हाँ बड़े खास ठंक से मनाये जाता है, काफी लोग यहाँ पर एकठा हुए बाजे गाजे के साथ, वा, क्या बात है, त आई से बताते हैं हम कि इस सुर्वात कैसे हुई, इस सुर्व की उपासना छट माता का, मानता के अनुसार एक कथर प्रसली थे, कि छट पर्व की सुर्वात महाभाद काल के दोरान हुआ था, सुर्व पूर्व कर्ण ने सुर्व की पूजा करके सुर्व की ती कह जाता कि कर्ण भगवान सुर्व के बरंभक थे, वे रोज घंटों पानी में खड़े हुआ के सुर्व देव का अर्ग देते थे, सुर्व की कृफासेवे महान उद्धा बनी और वहीं से पानी में खड दौलत दाजपाट को वापस करने के लिए छट किया था इसके बाद सभी हसनापुल लटे इस बत के जरिये पांडों को राजपाट भी वापस मिल गए थे यह बात करते हैं रमाल कल से इस छट पुजा का पर शुरुआ के अनुसार 14 वर्ष के वनवास बाद जब भवान राम पस रामण वद के पाप से होने के लिए रिसी मुन्यों के आदेश पर राजसुई यग्य करने का फैसला लिया मुगदल रिसी ने माता सिता को गंगा जल छिड़क कर पवित किया एवं कार्तिक मास के सुल पच्छ खष्टी तिति को सुर्देव की उपासना करने का प्रिवत नामक राजा की कोई संतान नहीं थी इसके लिए उनुसने हर जतन कर डाले लेकिन कोई फायदा नहीं राजा आत्मत्या करने का सम्मन बना चुका था तभी सपने में चटी माटा दिखी और सूर्द पासना के लिए कहा राजा ने ऐसा किया संतान की प्राप्प्त रहे हैं च्छट मैया का यह पर्व विशेष तोर पर दिवाली के छड़ दिन बाद ही होता है दोस्तों आईए जान लेते हैं कि यह च्छट पर्व किस तरह से मनाया जाता है इसकी सुर्वात कैसे की जाती है खास करके उत्तर प्रदेश बिहाद ग्रामीर छेत्रों में इसकी सुर्वात कैसे होती है सब कुछ जानते हैं उत्ति सुर्व को अर्गदे का आयु आर्योगता यह संपदा का आश्रिस लेने वाले यह सर्व संपन्न ब्रत होता है सुर्देव च्छटी मईया उसा के लिए प्रिवत नाम इस पर्व के अराध्य हैं इसके तैयारी अत्यंतर स्रम साथ जयो सगन होती है उसा और प्रत्युस्या सूरिक देव को दो सक्ति मानी जाती है उन्हें अर्ग दिया जाता है संधाकाल में दिया जानावला पर्व का प् स्रफ़erd राम के वनवाच्ट लोटने के बाद देवी सीता के अरध्या के राजपरिवार के कुल देवता के रूप में सुरुपासना और महाभार के इंद्रप्रस्क की महारानी दोपती के इस पर्व को मनाने के बारे में बहुत सारे प्रमार हैं सुर्ष पूतर कहां कर प्रती जो है बिन्य नमक का भोजन प्रसाद करती है जिसके बाद पुरा परिमाल भोजन ग्रहन करता है इसी दिन अगले दिन अपने घर के अन्य लोगों की मदस्य सूर देवता को चढ़ाये जाने वाले प्रसाद को बनाने में प्रिवत होने वाले गेहूं को धोकर सूखने के लिए फैला देती है घर के बच्चों को ज होता है निर्जला उनके लामा उन्हें स्वच्चता असोच के लिए कठो नियुमों का पालन करना होता है शाम को घर वाले के लिए भोजन पकाती है जिसमें पूरी तसमई गुर सककर खेर प्रमुक होते हैं तसमई एक बुद पानी का प्रियोग नहीं होता है दूद उसी गाय का इस्तिमाल किया जिका बचला जिवित रहता है शाम को भोजन बनाने से खाली होकर व्रतिन जो होती है पूजा कम्रे में बैठती है अभीविन देवताओं जिन में ग्राम कुल देवता भी सामय लोते हैं नववेद का भोग लगता है नववेद में रोटी तसमई औ लगता है ब्रतिन जब पूजा करती है तो पूरा घर दम साधे बैठे रहता है ताकि उनका ध्यान भंग न हो जाए इसके बाद वे प्रसाद ग्रहन करके अपने उक्वास का पारन करती है वे अपने थाज में कुछ खाना चोड़कर उड़ती है जिसके बाद घर के बाकी स ब्लाग में आप देख रहे हैं वो सवर चीज आपको देखने के मिल रहा है कि कितना भीन लगा हुआ है तीसरे दिन ब्रतिन का पूहाज फिर सुरू हो जाता है और 36 घंते चलता है यह निजला ही रहता है इस दिन परवार के बच्चे डालियां सूप तयार करते हैं जिसमे कि बहुत अच्छे बेउस्था होती है डालिया को घाट पर खोल कर लिये जाता है व्रतिन जल में इसनान कर धलते विज प्रतुसा की बंदना करती है इसके बरहत डालियों को एक दिन के साथ हाथ में लेती है और पूरे परिवास अंड डालियों में जल दूद द्वारा अ इसी जगह स्थाफिर कर देते हैं जहां गलती से इसपर्स पैरों का ना हो चौथा दिन इसी प्रक्रिया दोहराई जाती है और सूर देव की उपासना की जाती है ठीक साम को फिर वापस घर पर चले जाते हैं पर उसमें प्रसाद बित्र करियाता है और नए वश्त धान करत करती है रास्तों में वह मिट्टी की पूजा करती है इस भूमी की उर्वरा सकती और इसकी कृत्त ग्यापन माना जाता है जब ब्रतिन घर पहुंचती है तो घर के सभी सज़स चरश करके अस्विवार प्राब करके उन छड़ों में अपने सभी इंद्रियों और अंगों के आवेश को इस्थिर करते हुए उनकी वारी में छटी मया का निमास मना जाता है यह कई बार लोग गंभी रूप से बिमार होते हैं यह विद दादी नानी कुस बरसों तक हो सकता है बड़ी संख्या में मनोती माल देते हैं कई बार तो ऐसा होता है लोग अपने ही आज-पा बाई जितनी दूरी मापते हैं और उस दूरी से वे जमीन पर की चाकू या निसान लगा जेते हैं जिसके बाद उठकर सूर को प्राम करते हैं निसान वाली जगर पर पैर जमा कर जमीन पर लेड़ जाते हैं फिर जगर पर निसान लगाते हैं यह प्रिक्या घार पर पहु करते हैं लेकिन इससे मिलता हुए निकलना होता है दोस्तों आए बात करें प्रितुवी पर सचाथ दिखने अपने क्यों के से ब्याधियों का नास का पालंग करते हैं छड़ पर पहमन सक्तियों को उसा प्रति उसा को अपना आभार गतीत करते हैं जैसा कि आप आज देख रहे हैं कि सूर्देव को सूर्देव की इंतिजार में करते करते सुर्देव अब निकल चुके हैं और यहां पर भंडारे का भी आया जन होता है छोटा मोटा यह देखिए बारिका को वा यह चुड़ा रही है बाद में इस पोखरे पर लवद 13-14 वर्सों से चलता आ रहा है सुर्वारत में तो बहुत कमी लोग थे रात भर समी लोग तैयार करने के बाद लोग जब जाते हैं तिनलों से प्रसाद मांगा जाता कि आप प्रसाद देखे जाएं जैसा कि भाई हमारे अब इन चोड़र 15 वर्सों से करते हुए आ रहे हैं और जैसे जैसे यह कर रहे थे वैसे दिरे दिरे यहां के भीड बढ़ती है सुलवात में जब देखे यहां प्रसाद बितन हो रहा है सुलवात में जब यह छट मैया के पूजा की बात इनके दिमाग में आए तो इस घा जानते हैं जनरेटर मंगा के इस पुखरे में थोड़ा पानी भरवाए अब इस घाट पर जो है दो चार ही लोग आए ठीक अगले साल उन्होंने फिर वही क्रिया पर शुरू की दो चार आए फिर अगले साल दस आए फिल भीस आए पचीस आए तीस आए सव आए देर सव आए हम चले आये हैं राज घाट पुलव जहां पर दुर्गा जी का विशर्जन किया जाता है यहां पर काफी धूमदाब से मनाया जाता है इस छट मातक की तैयारी होती है सूर्दियों निकल चुके हैं लेकिन तब भी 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 लगा हुआ है आप देखिए माता हैं बहने बड़े ही कि उस्सा के साथ यहां पर आती हैं काफी गाओं की लोग यहां पर मेला की तरह हो जाता है भाव अभी बिकुछ मुर्दियों विशर्जन की गई तो वहां दिख रही है अए चलिए अंदर चलते हैं और अंदर का दिस्कुर्द देखते हैं अभी तो वहां पर स आत्यों कि फ्रीयों तो जानद का अचैसी हैं किण फोली है के तो पुझत अधैं अग्साप्र र्यक्टिक पने सिकते हो तुए यहां पर इस छट मईया की पूजा की तैयारियों का विसाल पर्योजन होता है और यह रहा राज घाड़ पुल जैसा कि दुर्गा पूजन में हमने आपको दिखाया था दुर्गा जी क्यों मुर्ति का विस्राजन यहीं पर्किया जाता है यहीं के लोग होते हैं यह रही छटी मता की बेदी का लोग उजन करते हुए अच्छा भी लगता है यह चलिए मैं वहां पर वो जो थ्वासा दिखते हैं चलते हैं और देखते हैं वहां पर क्या है मुझे लगता है कि छटी मता का मूर्ति वहां बनी होई है कि लोग अर्गदे करके धीरे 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 अपने घर को जा रहे हैं कि दुश्टों आए छोटे से कथा को सुना जेते हैं अखिर में यह है कैसे सुरुआत हुआ तो कथा है कि प्रिवद को कोई संतान नहीं थी राजा प्रिवद थे जब महर्शी कस्यप ने पूत्रे यग कराकर उनकी पत्नी मालिन को यग्यावति के लिए बनाए गए खीड दी इसके प्रभाव से उन्हें पूत्र हुआ प्रंत में मित पैदा हुआ प्रिवद पूत्र को लेकर असंसान गए और पूत्र ब्रियोग में प्रनाथ तागने लगे उसी बहद ब्रह्मा जी की मानस करने देवी सेना प्रकट हुई और कहा शिष्टी की मोल प्रवित्यों के छठे अंसर उत्पन्द होने के करण मैं छठी कहलाती हुँ है राजा आप मेरे पूजा करें और लोगों को भी पूजा करें लिए प्रेजर करें राजा ने इस पुत्र से देवी का प्रतिया और पूत्र रंती प्राप्ति हुई और यह छठी माता का ब्रत कथा पालन सब कुछ लोग धिरे-धिरे करते पूरे भरत में चलती आ रही है बहुत कुछ जानने को मिला जब तो पूरे तरह से आपने देखा किस तरह से हमारे अच्छाट पूजा मनाया गया उम्मीद है आज की पूजा वीडियो आपको पसंद आए पसंद आए चनल पर पहले चैनल को लाइक करके सब्सक्राइब कर करता आपको पसंद आपको लाइक करके सकड़ है वीडियो आपको लाइक дивान को लेख rice ड़ियो आपको लाइक कर से भीडियो की जाने क मिला जब तो पूर्रे ठाल वि आपको जजाा इंगर κα्पको लाइक करके से अज करके से दोटाट रही है एका स lys़ाफ़ पने कर व